जय हिंद। Bihar BPSC उनहत्तर का प्रीलिम्स का Admit Card जारी कर दिया गया है। आज इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएँगे कि Admit Card कैसे डाउनलोडिंग किया जाता है। तो वीडियो पे बने रहिए। कोई भी गूगल हो या क्रोम आपको ओपन कर लेना होगा, वहाँ पे आपको टाइप करना होगा सरकारी एग्ज़ाम। सरकारी एग्ज़ाम जैसे ही टाइप करेंगे तो यहाँ पे फ़र्स्ट वाला पेज आपको इस पर टैप कर देना होगा। सरकारी रिज़ल्ट एग्ज़ाम कोई भी information यहाँ पे आपको जल्द मिलेगा। यहाँ पे देख लीजिए सरकारी official website पे आ गए। इधर Admit Card किस तरफ़ आना होगा, यहाँ पे आपको देखना होगा Bihar BPSC उनहत्तर प्री Admit Card, इस वाला ऑप्शन पे टैप कर देना होगा। इस पे जैसे ही आप टैप करते हैं तो यहाँ पे आप डेट पाएँगे। आपका तीस September को एग्ज़ाम होने जा रहा है, पंद्रह September को Admit Card जारी हुआ है। नीचे आइए Admit Card के लिए डाउनलोडिंग प्री Admit Card वाला सेक्शन पे आपको क्लिक कर देना होगा। इस पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आप Bihar BPSC का official website पे आ जाते हैं। यहाँ पे आप बिहार लोक सेवा आयोग, यहाँ पे इसका हेडिंग को पढ़ पाएँगे। आप Admit Card डाउनलोडिंग का प्रोसेस हम आप लोगों को बता देते हैं। यहाँ पे आपको यूज़र नेम डालना होगा। आपका जो भी यूज़र नेम है आप एंटर कर दीजिए। उसके बाद पासवर्ड इंटर कीजिएगा, कैप्चा डाल के लॉगिन कर दीजिएगा। चलिए हम आप लोगों को डाल के बताते हैं। हम Admit Card लाइव डाउनलोडिंग करके आज आप लोगों को बताएँगे गाइस। तो लाइन पे बने रहिए, आप अच्छी तरह से समझ पाएँगे कि Admit Card कैसे डाउनलोडिंग किया जाता है और फ़ोटो भी अपलोड कैसे किया जाता है, आपको बताने जा रहे हैं। तो आप लाइन पे बने रहिए। तो जैसे ही आप यूज़र आईडी डालेंगे उसके बाद आप यहाँ पे अपना पासपोर्ट, गाइस आपको फॉर्म भरे थे जब वहाँ पे आपको या मेल पे मिलेगा आपका यूज़र आईडी और पासपोर्ट। चलिए हम इंटर कर देते हैं। उसके बाद इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर देता हूँ। जब ये हो जाएँगे तो आप नीचे में लॉगिन वाला ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिए। इस पे जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका पूरा डिटेल्स यहाँ पे खुल के आ जाता है। रजिस्ट्रेशन, आपका नाम पढ़ लीजिए, फादर्स का नाम, पिताजी का नाम, mother's, mobile number, email ID, सब डिटेल्स यहाँ आपका खुल के आ रहा है। उसके बाद आपका फ़ोटो अपलोड करना पड़ेगा गाइस। यहाँ पे आपको फ़ोटो अपलोड करने का ऑप्शन दिया जाएगा। हम फ़ोटो अपलोड कर दिए, यहाँ पे क्लिक करके आप अपना फ़ोटो अपलोड कर देंगे। जैसे ही अपलोड करेंगे तो आपको Admit Card डाउनलोडिंग करने का यहाँ पे ऑप्शन खुल के आ जाता है। तो Admit Card के लिए यहीं पे आपको क्लिक करना होगा डाउनलोडिंग Admit Card पर। चलिए इस पर क्लिक करते हैं।
इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पे बॉक्स को टिक कर देना होगा। टिक करने के बाद आप इस कैप्चा को यहाँ पे फिल कर दीजिए। आप अगर कैप्चा नहीं समझ पा रहे हैं तो यहाँ पे रिफ्रेश का ऑप्शन दिया गया है, दोबारा भी पा सकते हैं कैप्चा को। चलिए हम कैप्चा को इंटर कर देते हैं। कैप्चा को इंटर जैसे ही करेंगे डाउनलोडिंग admit card वाला ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। इस पर जैसे ही क्लिक करते हैं तो आपका admit card डाउनलोडिंग बड़े ही आसानी से हो जाता है गाइस। तो इस तरह से आप admit card को डाउनलोडिंग कर पाएंगे, वो भी बड़े आसानी से गाइस। आप अगर admit card डाउनलोडिंग करना चाहते हैं तो इस तरह से आप admit card को डाउनलोडिंग कर पाएंगे। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।